विधानसभा के चुनाव में माननीय omprakashrajbhar जी अखिलेश यादव की बहुत तारीफ करते थे कि इनको सीएम बना करके हम बहुत विकास करेंगे।
तो इन्होंने हम लोगों के साथ छल किया है। तो भाई जो धोखा दिया उसको तो कहना ही पड़ेगा।
अच्छा, बेरोजगारी बहुत बड़ा मुद्दा है, इस पर ना ही जल्दी कोई बात नहीं करना चाहता, सब लोग सिर्फ अपनी राजनीति को चमकाने के लिए।
कोई नेता बोले या ना बोले, जो सत्ता में रहता वो भी नहीं बोलता, जो सत्ता से विपक्षी जब सत्ता से हट जाता वो भी नहीं बोलता।
नेताजी आपके ऊपर विपक्ष पे प्रहार करते हैं, कभी अखिलेश यादव के ऊपर प्रभा-, प्रहा-, प्रहार करते हैं, कभी देखा जा रहा है कांग्रेस के साथ, कभी तारीफ करते हैं, कभी बीएसपी की तारीफ करते हैं। आखिर मुद्दा क्या है नेताजी, आप करना क्या चाहते हैं?
देखिए, वो तारीफ नहीं, कहने का मतलब ये है जो सही काम किया उसकी तारीफ ही हर कोई करेगा। कांग्रेस ने जितना काम किया आज तक कोई पार्टी नहीं किया है। कांग्रेस जब सत्ता में थी तो रेलवे लाइन, रेलवे का काम करवाया, एजेंसियाँ खुलवाई, तमाम फैक्ट्री खुलवाया, देश प्रदेश में अच्छी व्यवस्था लागू किया, रोटी रोजी रोजगार की व्यवस्था किया। मतलब कांग्रेस ने सबसे ज़्यादा अगर विकास किया है किसी पार्टी ने अगर आज तक आज़ादी से अब तक, तो कांग्रेस ने किया है। उसके बाद आती है बसपा। बसपा भी, बसपा भी अपने समय कुछ काम किया है, क्योंकि लखनऊ जो नगरी बसी हुई है नवाबों की धरती, वो मायावती जी ने भी अच्छा रिस्पांस वहाँ का दिया है, ठीक ठाक। अब इधर मैनपुरी सफाई की बात आई तो अखिलेश यादव ने किया है। तो इसे मतलब हर पार्टी के लोगों ने कुछ ना कुछ किया है अपने अपने समय के आधार पे, अपने अपने सत्ता में रह करके।
विधानसभा के चुनाव में माननीय omprakashrajbhar जी अखिलेश यादव की बहुत तारीफ करते थे कि इनको सीएम बना करके हम बहुत विकास करेंगे।
जो सत्य है वो सत्य कहा जाएगा, ठीक है ना। अखिलेश यादव जी जब गठबंधन में थे तो इन्होंने वादा किया था कि हम जो सीट देंगे आपकी मनचाहा सीट देंगे और ज़्यादा से ज़्यादा आपको, अ, विधायक चुनने के लिए हम मौका देंगे। लेकिन जब गठबंधन हो गया तो बारह सीट सुरक्षित दे दिए ताकि हम अपने प्रत्याशी लड़ा ना पाए, चाहे पाल प्रजापति, बेंदमला चौरसिया, मतलब जो भी गरीब समाज के हैं जिसको हम आगे बढ़ाना चाहते हैं, जिसको आज़ादी से अब तक कोई जानता नहीं था, इस जाति को हम आगे बढ़ाना चाहते थे। लेकिन हमको बारह सीट सुरक्षित मिल गया, छः सीट बचा। तो छः सीट में उनके प्रत्याशी वो हमको टिकट तो दिए लेकिन अपना प्रत्याशी उस पर दे दिए, पैसा सबसे ले लिए, उसके बाद प्रत्याशी अपना दे दिए। अब हम समस्या ये हो गई कि हम अपने प्रत्याशी को कहाँ से लड़ाएं, तो इन्होंने हम लोगों के साथ छल किया है। तो भाई जो धोखा दिया उसको तो कहना ही पड़ेगा।
अच्छा, बेरोजगारी बहुत बड़ा मुद्दा है, इस पर ना ही जल्दी कोई बात नहीं करना चाहता, सब लोग सिर्फ अपनी राजनीति को चमकाने के लिए इधर से उधर वहाँ से बोलते हैं। बेरोजगारी पर क्यों कोई नेता बात नहीं करना चाहता?
देखिए, सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय श्री omprakashrajbhar जी जब सत्ता में नहीं थे तब भी ये चर्चा करते थे कि गरीब समाज चाहे किसी जाति धर्म का हो, क्षत्रिय से लेकर चमार, हिंदू से लेकर मुसलमान, अगर वो गरीब है और वोट देता है, बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने वोट देने का पावर दिया है, है ना, तो अगर वो वोट देता उसको भी व्यवस्था मिले, उसको भी अधिकार मिले, उसको भी हिस्सा मिले। उस चीज़ की चर्चा माने सड़क से लेकर सदन तक माननीय omprakashrajbhar करते हैं। कोई नेता बोले या ना बोले, जो सत्ता में रहता वो भी नहीं बोलता, जो सत्ता से विपक्षी जब सत्ता से हट जाता वो भी नहीं बोलता है।
सबके याद आवत है जब सत्ता से आदमी हट जाता तब, लेकिन जब सत्ता में आदमी रहता तो मलाई काटता पाँच साल कोई बोलता नहीं है कि गरीबों के विकास कैसा हो, इनको हिस्सा कैसे मिले, इनको व्यवस्था कैसे मिले, इनको रोटी रोजी की व्यवस्था कैसे मिले, इसके बारे में कोई सोचता नहीं है। सरकार बन जाए, मलाई काट लिए पाँच साल, उसके बाद जब सत्ता से हट जाते तब गरीबों की याद आती है।
अभी माननीय अखिलेश यादव जी ने विधानसभा में जातिवाद जनगणना के लिए कहा था। तो क्या आप बताइए कि अगर उत्तर प्रदेश में जातिवाद जनगणना शुरू होती है तो फिर इससे क्या लाभ होने वाला है लोगों को?
सबसे पहले तो हम ये बता दें कि माननीय अखिलेश यादव जी की सत्ता चार बार रही है, बहन कुमारी मायावती जी मुख्यमंत्री चार बार रही हैं। जब ये लोग सत्ता में थे, कांग्रेस की सत्ता थी, तब इनको जातिवार जनगणना याद नहीं आया, ठीक है। कांग्रेस के ज़माने में एक बार हुआ था जातिवार जनगणना, लेकिन जब इनकी सत्ता आई बसपा और सपा की, तब इनको याद नहीं आया कि जातिवार जनगणना चाहिए। अगर करवा दिया जाएगा तो हर समाज को पता लगेगा कि कौन कौन सी बिरादरी इस प्रदेश में निवास करती है, इस देश में निवास करती हैं। कहने का मतलब ये है कि सत्ता से बाहर हैं, अभी गरीबों की याद आ रही है। और जब सत्ता में थे तो खाली किसकी याद आवे? अहिरे के और चमारे के, दुइये बिरादरी के। यानी मायावती जी की सत्ता थी तो खाली चमारे की याद आवे, और समाजवादी की सत्ता थी तो यादव के याद आवे, दो ही बिरादरी के लिए।
अच्छा आप कहना है कि मतलब अदर बिरादरी को नहीं ध्यान देते थे।
अदर समाज को ध्यान दिए होते तो सत्ता से बाहर होते हैं। अदर समाज को अगर जो पाल प्रजापति, बिंदमला, चौरसिया, चौहान, हेला, खुजरा, खटिक, पासी, अर्कवंशी, बार बिहारी, मुसहर, धोबी, सैयद, पठान, जितना गरीब समाज का हूँ, अगर इनको ध्यान दिए होते तो आज सत्ता से बाहर नहीं होते।
क्या माना जाए यही मेन कारण सत्ता से बाहर होने का?
बिल्कुल सही है, क्योंकि भाई देखिए अगर ये लोग किए होते तो स्थिति ऐसा नहीं आता। अब सरकार भारतीय जनता पार्टी की है तो माननीय अखिलेश माननीय योगी बाबा मुख्यमंत्री जी हैं, तो भाई अब इनसे अब विपक्षी हमेशा कोई भी रहेगा, किसी भी सरकार की रहेगा, कोई विपक्षी जो रहेगा वो हमेशा धावा बोलता ही रहेगा, कुछ ना कुछ टिप्पणी करता रहेगा, चाहे वो सही करे तब भी गलत कहेंगे, गलत करे तो गलत है ही है।
अच्छा अभी जल्द ही माननीय ओम प्रकाश rajbhar जी ब्रजेश पाठक के साथ उनका बहुत ही मेल जोल रहता है, उनके एक सम्मान भेंट किए हैं, गले में भगवा गमछा धारण करते हुए फ़ोटो देखा गया है। क्या लगता है कि वो बीजेपी में जा चुके हैं या फिर इनकी एंट्री होने वाली है?
या उनका व्यक्तिगत मामला है, वो उनके मित्र हैं भाई, वो तो आना जाना हमेशा लगा रहता है। भाई कोई भी नेता है अगर जिसका व्यक्तिगत है, पार्टी से क्या लेना देना है, पार्टी तो अपने दर पे है ना, जिसका व्यक्तिगत जिससे वो तो हमेशा मिलता जुलता रहेगा। हमसे भी मिलते हैं लोग, ऐसा नहीं है। अब हम हैं सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के साथ, तो माननीय नेताजी के साथ हैं, पार्टी अपने दर पे, व्यक्तिगत अपने दर पे है, तो उनका तो व्यक्तिगत मामला है ना।
लोगों का कहना है कि 2024 में एक हो सकते हैं बीजेपी और आपकी पार्टी एक हो सकती है।
अभी देखिए नेताजी का विषय ये हमारा विषय नहीं है, फिलहाल हम लोग जनता के बीच में जा कर के संगठन का काम कर रहे हैं। हम लोग का जो गठबंधन है वो जनता से है, गरीब जनता से, जिसको अभी तक का हिस्सा नहीं मिला, व्यवस्था नहीं मिला, अधिकार नहीं मिला, किसी नौकरी चाकरी में हिस्सेदारी नहीं हुई, हम उस गरीब समाज के साथ में हैं, उससे हमारा समझौता है।
अभी नगर निकाय चुनाव को लेकर सरकार ने कहा कि अप्रैल से लेकर मई तक चुनाव हो जाएगा तो क्या लगता है कि नगर निकाय चुनाव की आपकी क्या तैयारी है?
देखिए, हम लोग संगठन का काम शुरू कर दिए हैं। जहाँ से हमारे प्रत्याशी पूरे पचहत्तर ज़िले में जहाँ जहाँ से हर विधानसभा में जो भी नगर पंचायत चुनाव लड़ना चाहता है, जो भी नौजवान साथी लड़ना चाहता है, वो अपनी तैयारी कर रहा है दमदारी के साथ। वहाँ हमारा संगठन का काम चल रहा है। हम लोग दमदारी के साथ चुनाव लड़ाने के मूड में भी हैं। इस वक्त ज़्यादा से ज़्यादा सीट निकालने के प्रयास में है कि ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग का सीट निकले और समाज का विकास हो, गरीबों का विकास हो।
अच्छा माननीय ओम प्रकाश rajbhar जो जो एस टी एस टी का चर्चा किए हैं विधानसभा में, क्या rajbhar समाज को दिला पाएँगे या नहीं?
देखिए, हम लोगों का प्रयास है, हम लोगों का प्रयास है कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रयास करके चाहे मुख्यमंत्री जी हों, चाहे राष्ट्रपति हों, चाहे प्रधानमंत्री जी हों, इनके ज़रिए से हम लोग अपना काम करवा रहे हैं। माननीय मंत्री जी लगे हैं, माननीय मुख्यमंत्री जी से भी जल्दी मुलाकात किए थे कि भर और rajbhar समाज को एसटी का दर्जा मिले, ताकि हमारे भी जो गरीब समाज के हैं, जो गरीब जिसके पास व्यवस्था नहीं, पैसा नहीं है, अपने बच्चे को अच्छी शिक्षा नहीं दे पा रहा है, जब एसटी में हो जाएंगे तो इनके भी बच्चे फ्री में पढ़ाई अपना कर सकते हैं और डॉक्टर, मास्टर, इंजीनियर, कलेक्टर, बाबू, सिपाही, दरोगा, तहसीलदार, लेखपाल, डीएम, एसडीएम बन सकते हैं। फ्री में पढ़ाई करके फ्री में सारी व्यवस्था पा सकते हैं। लेकिन अगर हम लोग एसटी में नहीं जाएंगे तो समस्या है कि हमारे समाज पचहत्तर साल की आज़ादी में आज भी पीछे है, कल भी पीछे रहेगा। और अगर माननीय नेताजी का प्रयास अगर सफल हो गया तब तो हमारे समाज का भी विकास हो जाएगा। आने वाले समय में हमारे भी समाज का विकास का रास्ता खुल जाएगा। हमारे भी नौजवान साथी जो हाई स्कूल इंटर पास है, बी एम ए किया, बी एस सी एम एस सी किया, TET qualify, NET qualify, doctor, master, collector की कोचिंग करके बैठा हुआ है, ये भी अब कहीं ना कहीं सिपाही, दरोगा, बाबू, तहसीलदार, लेखपाल, D M, S D M, doctor, master, collector और बन जाएगा, तब घर का विकास शुरू हो जाएगा। ये हम लोग का प्रयास है, ज़्यादा से ज़्यादा और जल्द से जल्द सरकार को मजबूर करके लिया जाएगा।
अच्छा गांव-गांव जब गरीबों का कनेक्शन काटा जाता है बेचारे
लेकिन जहाँ तक सवाल रहा गरीबों की बिजली के काटने के लिए, तो ये तो सरकार की कमी है।
नहीं, गरीबों के नाम पे हर एक पार्टी वोट लेती है। आपकी भी पार्टी गरीबों को लेकर के आवाज़ उठा रही है सदन में, लेकिन गरीबों पर ध्यान कोई नहीं दे पा रहा है।
देखिए, जो सत्ता में है, जब तक वो सत्ता में रहता है तो गरीबों को भूल जाता है, है ना। लेकिन माननीय omprakashrajbhar सत्ता में नहीं थे भी और नहीं भी हैं। अट्ठारह महीने के कार्यकाल में भारतीय जनता पार्टी को लात मार दिया omprakashrajbhar जी ने। क्यों लात मार दिया? शिक्षा पे, बिजली के बिल पे, दवाई पे, वजीफा पे, जो गरीब समाज का विकास नहीं हो पा रहा, उस, उसके लिए omprakashrajbhar जी लड़ाई लड़ रहे थे। उन उनहत्तर हज़ार शिक्षक की वैकेंसी में तेईस हज़ार वैकेंसी लूटी गई, सामान्य वर्ग को दे दिया गया। तब किस कोई नेता नहीं बोला, लेकिन माननीय omprakashrajbhar विधानसभा के अंदर, मुख्यमंत्री जी के अंदर उनके सामने इस बात को रखा कि भाई जो शिक्षक की वैकेंसी लूटी जा रही है, सिपाही की वैकेंसी आ रही है, तमाम वैकेंसी आ रही है, उसमें जो गरीबों का हिस्सा लूटा जा रहा है वो हिस्सा काहे लूटा जा रहा है? गरीबों का अगर है तो उसको दीजिए आप।
है ना? हम लोग देखिए राजनीति करते हैं, जनता के बीच में जा कर के सुख दुख में जाते हैं। कोई मर गया वहाँ जाते हैं, किसी के शादी ब्याह में जाते हैं, कोई घटना घट गई वहाँ जाते हैं। ऐसा नहीं है, हम लोग हर गाँव से, हर घर घर से वाकिफ़ हो चुके हैं। संगठन का काम चल रहा है, हम लोग ज़ोर शोर पे एकदम अपना लोकसभा की तैयारी बना रहे हैं, नगर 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 निकाय की चुनाव चल रहा है, इधर लोकसभा की तैयारी चल रही है।